दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको थाई का नाप लेकर बताएंगे थाई मतलब हो गया आपका जांग इंगलिस वर्ड हो गया थाई और हिंदी वर्ड हो गया जांग तो बहुत से हमें कॉमेंट में बोलते हैं थाई मतलब क्या होता है तो दोस्तो थाई मतलब जांग होता है, इसी की गुलाई जो हमारी रहती है, इसी को थाई बोला जाता है, तो थाई का नाप जो होता है, सब पैंट में अलग अलग तरीके से होता है, तो जैसे डवल प्लिटेट जो पैंट रहती है, उसमें थाई का नाप अलग तरीके से लि लिए जाता है तो सबसे पहले हम आपको डवल प्लीटेड जो पैंट रहती है उसमें थाई का नाप किस तरीके से लेना है आप अच्छी तरीके से समझ दें तो सबसे पहले आप थाई का जब भी नाप लेना कस्टमबर को बोले कि पॉकट कंदर कोई भी समान रहे उसे आप निकलवा दे तो देखे तो दोस्तो निकलवाने के बाद यहां पर थाई हमें फ्रेस मिलती यहां पर इस जगह में तो जिससे हमें नाप लेने में काफी स्वीधा रहती है तो पहले हम आपको बता देते हैं कि हम पहले डवल प्लीटेड पैंड की थाई का नाप लेंगे त इसे फिटिंग ना पेंगे तो देखे दोस्तो आपको अच्छी तरीके से फिटिंग ना पना है तो इस तरीके से आप फिटिंग ना पेंगे तो यह हमारा आ रहा है तो साड़े तीन इंची लूच करकर जितनी थाई हमारी आती है उतना ही आपका डवल प्लेट में थाई होनी चाहिए अगर कस्टमर कोई लूच पहनना चाहता है तो आप उसे उसी के हिसाब से थाई का नाप दे वैसे जो हम तरीका बता रहे हैं ये तरीका बहुत ही अच्छा है और अच्छी जो पैंड जो थाई होती है इस तरीके से अगर आप बनाएंगे तो बहुत ही अच्छी फिटिंग वाली थाई आपको मिलेगी डवल प्लेट पैंड में तो दोस्तो इस तरीके से हम डवल प्ले है फिटिंग में पूरी उनाई सिंची आ रही है अब हम कश्टमबर से पूश सकते हैं कि वो कितनी फिटिंग पहनना चाहता है अगर कश्टमबर को इसके बारे में नौलेज नहीं है अगर कश्टमबर को नौलेज है तो वो अपने बोल देगा कि मुझे 20 इंची चाहिए में हम यंग बेच लड़के में एक इंची लूज दे देंगे तो यह हमारी हो जाएगी 20 इंची अगर थोड़ा सा हलकी सुमर किसी की जादी है तो उसे आप साड़े 20 भी दे सकते है तो मतलब उने इस इंची आपका फिक्स आ गया और डेर इंची आप लूज देंगे तो यह हमारी साड़े 20 इंची हो जाएगी जो पहनने में काफी कमफर्टेवल रहेगी अब बात करें दोस्तों किसी की जांग अधिक मोटी है तो वह बैठने के पात वे थोड़ी जाड़ा फोलती है तो उस समय आप डेर इंची लूज दे डेर से पोने दो इंची तक भी लू पैसानी आ सकती है थाई के विए तो यहां पर अनौइश इंची जो फिटिंग लेना पी अगर जांग मोटी है तो पौने 2-2 इंची लूज बी दे सकते हैं अब हम बात करते हैं ऑफिस्यल पैंड की तो ऑफिस्यल पैंड में थाइका नाब किस तरीके से लेना हैं तो यहा थाई आ रही है उने इस इंची तो ऑफिसियल पैंट जो होती है वह जादी फिटिंग नहीं रहती है वह कमफ़टेबल रहती है ऑफिस में पहन का वर्क करना है तो उस हिसाब से जो भी बनवाते हैं तो वह थोड़ी सी हलकी एफिस धाई में लूज़ बनवाते है तो उस समय आपको क्या करना है इस हमारा उने इस इंची आ रहा है आपको सीधhe दो इंची लूज़ कर देनी है उने इस इंची आ रहा है तो दो इंची post कर देंगे तो यह हमारी हो जायगी 21 इंची, तो 21 इंची official paint में आप loose दे दे, तो ये आप काफी comfortable रहेगी पहनने में देखे दोस्तो इस तरीके से comfortable रहेगी पहनने में office में बैठने में, खड़े होने में कोई तरीके की दिक्कत नहीं होगी देखे दोस्तो थाई के बारे में हम और और भी आपको बता देते हैं, बहुत से लोग थाई को एक्ष्ट्रा लूज में भी पहनते हैं, अगर कोई एक्ष्ट्रा लूज में पहना चाहता है, तो आप उसी की मर्जी से दे, अपनी मर्जी वहां पर मत लगाएं, अगर कोई बोलता था अपनी मर्जी से दे, तो आप पैंड की एक ठो अच्छी साइज में थाई बन सके तो दोस्तो हमें लगता कि आपका थाई के बारे में कोई भी डाउट रहा होगा वो किलियर हो गया होगा अगर दोस्तो आपको और भी कोई पाट रहे बोड़ी का दोस्तो हम पैंड के बारे में बात कर रहे हैं अगर आप क हम उसका भी डाउट आपके साथ किलियर करेंगे तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद थैंक्यू